Hello everybody, Pragat here और आज मैं मेरे गांव आया हूँ and you can see the fish, कितना बहुत बड़ा फिश है, राइट। तो इसको यहाँ पे Gar नहीं तो भोर बोलते हैं। तो ये बहुत ही बड़ा फिश है। ओके, तो आज हम लोग इसको काट के पकाने वाले हैं। ओके, तो पहले हम लोग इसको काट लेते हैं। तो let's start cutting. तो अभी मेरा cousin Rupesh is with me. Okay, तो वो ये फिश कट करने वाला है। He is expert in fish cutting. Okay, तो आज देखते हैं कि रुपेश कैसे फिश कट करता है और उसके बाद हम लोग इसको पकाएंगे। हेलो, तो Rupesh is ready with knife और ये अपना फिश है और यहाँ पे अपना डॉगी भी है। Okay, so Rupesh let's start. तो ये बहुत बड़ा मच्छी है, तो इसके लिए पहले इसके हम लोग खवले निकाल रहे हैं।
बोटा बाजू कर.
रुपेश की मम्मी उसको इंस्ट्रक्शन दे रही है। आप कितने भी एक्सपर्ट बन जाओ तो फिर भी मम्मी तो इंस्ट्रक्शन देगी। तो अभी इसके खवले निकालने के लिए बहुत टाइम जाने वाला है। तो अभी ये दूसरी साइड ले ली है, अभी इसके खवले निकाल रहे हैं।
पाणी भरूया जरा रे.
हाँ,
हे असं आडवं मासं होतं आणि अशी सुरी आणि अशी.
ओके, तो अभी विजय सेठ भी यहाँ पे आ चुके हैं।
आडवं रे, असं आडवं.
सो अभी ये जो फिश है इसके खवले निकाल के हो गए, तो अभी इसको वॉश कर लेते हैं। तो अभी इसका अभी कटिंग करना स्टार्ट कर दिया है। ऐसे लग रहा है कि बहुत सारे अंडे हैं इसके पेट में। इसका पेट साफ करके ले ले। तो ये लग रही है उसकी एग्स है। तो अभी इसका पेट साफ करके ले लिया है थोड़ा बहुत।
आता सोकाटणार ठेवून कोयता असे फिरव धारेन.
काटतो हात मार.
तेवढी.
Thanks to विजय सेठ जिन्होंने अपना कोयता दिया है, तो उसको बहुत अच्छा धार है।
काटो काय ना.
नाही कापता.
ये बहुत टफ है।
काय ते धार किती या
सुरी पाहिजे माका. हा.
थांब थांब थांब.
हाताक जोर लागता. हाताक जोर होय पकडो.
परत त्याची बारीक करूची होत.
मस्त मस्त बारीक करू काय?
नको.
नको.
असं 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 कर, असं कर, असं असं असं.
बारीक घ्यायची अजून बारीक.
ह्या बारीक बारीक कर ते.
हा बरोबर.
आता येतले, आता येतले.
फ्राईच करूची ना जास्त,
थोडा सार सांगला मम्मी मला.
हाँ ना। सो अभी ये फिश कटिंग ऑलमोस्ट डन हो गया है। अभी हम लोग इसको फ्राई भी करेंगे और इसका हम लोग कालवण मतलब ग्रेवी भी बनाएंगे। So it is almost done. तो अभी हम लोग चलते हैं कुकिंग की तरफ। तो अभी ये जो गर के पीसेस है ये यहाँ पे रेडी है। तो अभी इसको हम लोग को फ्राई करना है, पर इसके पहले हम लोग इसको आगुड़, नमक और ये मसाला लगाएंगे। आगुड़ मतलब जो कोकम होता है उसका ग्रेवी है। ओके, तो पहले हम लोग इसको आगुड़ लगा के लेते हैं। तो अभी इसके अंदर ये लाल मसाला डाल रहे हैं और अभी इसके अंदर ये नमक डाल रहे हैं। तो अभी ये आगुड़, मसाला और नमक लगा के हो गया है। अभी इसको एक हम लोग 20 मिनट के लिए रखेंगे और उसके बाद इसको हम लोग फ्राई करेंगे। और ये जो रिमेनिंग फिश है इसका हम लोग ग्रेवी बनाएंगे, कालवण के लिए यूज करेंगे। तो अभी आधे घंटे के लिए रुकते हैं। सो ये जो फिश था हम लोग का, ये अभी हम लोग ने आधे घंटे के लिए रखा था। तो अभी हम लोग यहाँ पे आ गए ओके चूल्हे के ऊपर, और आप देख सकते हो चूल्हा मस्त पे कि गर्म हो रहा है। और यहाँ पे हम लोग ने ये चावल का आटा और रवा लिया है और इसके अंदर थोड़ा मसाला डाला हुआ है और यहाँ पे ऑयल है। ओके, तो अभी हम लोग इसको फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। तो अभी ये पहले ऑयल ले लिया है, अब इसको थोड़ा गर्म करते हैं और इसको भी जो फिश के पीसेस है इसको ये चावल और रवा लगा रहे हैं हम लोग। और ये अभी हम लोग ने तवे पे डाल दिया है इसको फ्राई करने के लिए।
दिसता ना.
तो ये चूल्हे पे फिश पकाने का अपना ही एक मजा है। ये नेक्स्ट कंसाइनमेंट भी रेडी है फ्राई करने के लिए। और यहाँ पे आप गाय और भैंस के बच्चे देख सकते हो।
इधर बारको काली तुझी जरा.
अब इसको थोड़ा पलटी मारते हैं। तो अभी भी ये भी बचे हैं। और यहाँ पे ये सब चावल का आटा और रवा डाल के लगा के रख दिया है। हाँ, सो अब ये fish fry रेडी हो गया है।
गाणे टाकतेस ना तू?
अभी इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। Gar फ्राई नहीं तो भोर फ्राई। तो आप देख सकते हो कितने बड़े बड़े पीसेस है इसके अंदर। तो अभी ये जो नेक्स्ट कंसाइनमेंट है वो डालना स्टार्ट करते हैं।
आग पण दिसणार ती तू.
अभी थोड़ा ऑयल डाल दिया है एक्स्ट्रा, और अभी ये और थोड़े पीसेस डाल रहे हैं फ्राई करने के लिए।
मासं कोणती कुत्री पण चवताळली कोंबड्यांका धरू.
तो अभी ये सेकंड कंसाइनमेंट भी रेडी हो गया है और ये भी अभी ठंडा हो गया है थोड़ा। सो फाइनली ये जो हमारा गर fish fry है ये अभी रेडी हो गया है। तो it's time to test it. अभी टेस्ट करके मैं बताता हूँ कि ये कैसे लग रहा है। स्मेल तो बहुत ही खूबसूरत आ रहा है। ओके, बहुत सॉफ्ट है एकदम, ये आप देख सकते हो। ये लिटरली टूट रहा है यहाँ पे, बहुत ही औसम है एकदम मक्खन की तरह, मतलब एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट है। आप देख सकते हो कैसे टूट रहा है ये। अभी ये बड़ा पीस देखो, एक नंबर झकास डिश है ये। तो अगर आपको कभी कर नहीं तो भोर इतना बड़ा मछली मिल जाए तो भी आपको पता है कि उसको कैसे पकाना है और उसको कैसे खाना है। ओके, सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। So if you like this video please like it, share it and subscribe to my YouTube channel. Thanks a lot.